Hello friends, I am Jatin Chauhan and today's topic is do you know? Do you know about metals and non-metals? तो फ्रेंड्स, मैं जानता हूँ आपको पता होगा metals and non metals के बारे में, तो मैं आज आपको थोड़ा सा एडवांस बताने वाला हूँ, जैसे कि pure gold, metalloids and alloy. So firstly हमारा है Pure Gold. तो मैं आपको बता दूं कि जो Pure Gold होता है वो पूरे 24 कैरेट का होता है, जो कि बहुत ज़्यादा सॉफ्ट या हम कह सकते हैं वो नरम होता है, उसकी कोई भी ज्वेलरी नहीं बन सकती। तो ज्वेलरी बनाने के लिए या उसको यूज़ में लेने के लिए उसमें हम कुछ मेटल्स मिक्स करते हैं उसको हार्ड बनाने के लिए, जैसे कि सिल्वर हो गया या फिर कॉपर हो गया, ये इसमें मिक्स कर कर इसको हार्ड बनाते हैं। इससे ज्वेलर्स जो होते हैं वो ज्वेलरी बना पाते हैं। सो सेकंड हमारा है Metalloids. कुछ एलिमेंट्स ऐसे होते हैं जो ना तो मेटल्स की कैटेगरी में आते हैं और ना ही non metals की कैटेगरी में आते हैं। ऐसे एलिमेंट्स को हम बोलते हैं Metalloids. तो मैं इनका एग्जांपल बता देता हूँ आपको, जैसे कि सिलिकॉन एंड जर्मेनियम, ये Metalloids की कैटेगरी में आते हैं। थर्ड हमारा है Alloy. कभी-कभी एक या एक से ज़्यादा मेटल्स कंबाइंड हो जाते हैं या फिर हम उनको करते हैं कंबाइंड एक नया सब्सटेंस बनाने के लिए। तो जो नया सब्सटेंस बनता है उसको हम बोलते हैं Alloy. जैसे एग्जांपल के तौर पे आयरन और कार्बन को हम मिक्स करेंगे तो वो बन जाएगा स्टील। Thank you friend.